आज मैं आपके साथ व्रत की चार यूनिक रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। व्रत के टाइम में हम काफ़ी टेंशन में आ जाते हैं कि रोज़ रोज़ क्या बनाएं, लेकिन ये वीडियो देखने के बाद आपकी सारी परेशानी ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि मैं आपको व्रत के लिए चार ऐसी यूनिक रेसिपीज़ बताऊंगी जो आप डेली बदल बदल कर बना सकते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी और बनाने में काफ़ी ईजी होती हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे साबूदाना खिचड़ी, जो सभी को बहुत पसंद होती है। सेकंड बनाएंगे हम व्रत के आलू, थर्ड बनाएंगे आलू पैटीज और फोर्थ रेसिपी बनाएंगे हम साबूदाना वड़ा। तो चलिए पहले साबूदाना खिचड़ी बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर
दो कप साबूदाना ले लिया है। अब इन साबूदानों को हमें चार से पाँच पानी से अच्छे से धोना होगा। फ्रेंड्स, इसे हमें तब तक धोना होगा जब तक इसका पूरा वाइट पानी चला ना जाए, क्योंकि अगर इसका वाइट ये जो वाइट पानी रहता है ये साबूदानों में स्टार्च रहता है, और अगर ये स्टार्च रह गया साबूदानों में तो साबूदानों की खिचड़ी चिपचिपी बनेगी, बिल्कुल भी खिली खिली नहीं बनेगी। ये देखिए इस तरह से ये इसमें वाइट पानी निकलता जाएगा। तो आप इसे तब तक वॉश करिए कम से कम चार से पाँच पानी से, जब तक साबूदाने बिल्कुल साफ ना हो जाए। उनको अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसमें जो दो कप हमने साबूदाने का मेज़रमेंट लिया था वही मैं एक कप इसमें पानी डाल रही हूँ। आप बस इतना समझिए कि ये हमें इसमें इतना पानी डालना है कि साबूदाने इस पानी में पूरी तरह से डूब जाए, मतलब। और इसे कम से कम पाँच से छः घंटे के लिए हमें भिगो के रखना होगा। आप इसे ओवरनाइट भी भिगो सकते हैं। साबूदानों को भिगोए हुए पाँच से छः घंटे हो गए और ये देखिए साबूदाने फूल कर कितने बढ़िया हो गए हैं और बिल्कुल एक एक दाना अलग हो गया है। गैस पर एक कढ़ाई गर्म होने रख दिए, उसमें डाल देते हैं दो चम्मच ऑयल। यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक कटोरी पीनट्स यानी मूंगफली दाना, और इसे हम थोड़ा सा सेक लेते हैं। इसे हमें हल्का सा सेकना होगा, ज़्यादा डार्क कलर होने तक नहीं सेकना है, नहीं तो इसका टेस्ट थोड़ा कड़वा सा हो जाता है। हल्का सा गोल्डन कलर आने तक हम इसे सेक लेते हैं। एक कटोरी मूंगफली दाना लिया था तो उनको मैंने आधा आधा दो हिस्सों में बांट लिया है। आधों को मैं दरदरा पीसूंगी और आधों को मैं ऐसे ही रहने दूंगी। अब मैंने फिर से गैस पर कढ़ाई गर्म होने रख दिया और उसमें दो से तीन चम्मच ऑयल डाल दिया है। ऑयल को थोड़ा सा गर्म होने देते हैं। अब इसमें डाल देते हैं एक चम्मच जीरा और जीरे को थोड़ा सा कुछ सेकंड्स के लिए सेक लेते हैं। अब इसमें दो हरी मिर्च कटी हुई डाल देते हैं। बारह से पंद्रह कड़ी पत्ते डाल देते हैं। अब यहाँ पे मैंने दो बॉयल आलू को इस तरह से पीसेस में कट कर लिया है, वो डाल देते हैं। आप यहाँ पे कच्चा आलू भी ले सकते हैं, लेकिन उसे फिर थोड़ा सा ज़्यादा समय के लिए आपको यहाँ पे सेकना होगा ताकि आलू थोड़ा गल जाए। बॉयल आलू फटाफट से यहाँ पे बनकर तैयार हो जाएगा। इसे भी कुछ सेकंड्स के लिए हम सेक लेते हैं। अब इसमें डाल देते हैं भिगोए हुए साबूदाना।
आधे मूंगफली के दानों को जिनको हमने दरदरा पीस लिया है वो भी डाल देते हैं और आधे मूंगफली के दानों को जिनको हमने ऐसे ही साबुत रखा था वो भी डाल देते हैं। इसमें डाल देते हैं एक छोटा चम्मच सेंधा नमक, क्योंकि हम यह उपवास के लिए बना रहे हैं साबूदाना खिचड़ी, इसलिए हम यहाँ सेंधा नमक डाल रहे हैं। अगर आप उपवास के लिए नहीं बना रहे हैं तो आप वाइट नमक भी डाल सकते हैं। आधा छोटा चम्मच डाल रहे हैं काली मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच डाल रहे हैं यहाँ पर पाउडर शुगर, आधा नींबू का रस डाल देते हैं और थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ती डाल देते हैं और इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। फ्रेंड्स, एक बात का आप बस ध्यान रखिए कि हमें ये सब काम बिल्कुल स्लो गैस पर ही करना है। सभी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो गई हैं तो अब इसे हम तीन से चार मिनट के लिए ढककर पका देते हैं। इसे इससे ज़्यादा समय के लिए और नहीं पकाना है और गैस को हम बिल्कुल स्लो रख देते हैं और ढककर इसे पकने देते हैं। ये देखिए, साबूदाना खिचड़ी बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। किस तरह से एक एक दाना बिल्कुल अलग बनकर तैयार हुआ है, ये देखिए बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं बनी है फ्रेंड्स। इतनी बढ़िया साबूदाना खिचड़ी बनकर तैयार हुई है।
दूसरी रेसिपी हम बना रहे हैं व्रत के आलू, तो इसके लिए एक पैन गरम होने रख दिया है, उसमें दो चम्मच घी गरम कर लेते हैं। अब आधा कटोरी मूंगफली दाने ले लेते हैं और इस घी में थोड़ा सा सेक लेते हैं। लो फ्लेम पर थोड़ा सा लाइट ब्राउन कलर आने तक हमें मूंगफली को सेकना है और उसके बाद घी से निकाल लेना है। उसी बचे हुए घी में अब हम डाल देते हैं एक चम्मच जीरा और जीरे को कुछ सेकंड्स के लिए गर्म होने देते हैं। जीरा गर्म होते ही इसमें दो कटी हरी मिर्च डाल देते हैं और 10 से 15 कड़ी पत्ते डाल देते हैं। कुछ सेकंड्स के कड़ी पत्ता और हरी मिर्च को भी सेक लेते हैं। अब इसमें डाल देते हैं तीन से चार बॉईल किए हुए आलू, जिनको इस तरह से पीसेस में कट कर लिया है। आप छोटे या बड़े जैसे पीसेस चाहे कट कर लें। अब इसमें डाल देते हैं आधा चम्मच सेंधा नमक, एक चौथाई चम्मच डाल देते हैं काली मिर्च पाउडर। अब हमने जो मूंगफली दाने सेक के अलग किए हुए थे वो डाल देते हैं। सभी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये बहुत ही इजी और टेस्टी रेसिपी है फ्रेंड्स। अब इसमें दो बड़े चम्मच कटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं और एक चम्मच नींबू का रस डाल देते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से फिर से एक बार मिक्स कर लेते हैं और मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए इन्हें पकने देते हैं। फ्रेंड्स, ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं क्योंकि आलू पहले से ही हमने बॉईल किए हुए हैं, तो ये फटाफट से बनकर रेडी हो जाती है। ये देखिए कितने बढ़िया आलू बनकर तैयार हुए हैं। और थर्ड रेसिपी अब हम बनाएंगे आलू पैटिस। तो आलू पैटिस बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो बड़े बॉयल आलू ले लिए हैं और उसको मैश कर लिया है। इसमें डाल देते हैं दो चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट यानी नारियल का बूरा, एक चम्मच पाउडर शुगर, एक चम्मच जीरा पाउडर।
आधा चम्मच सौंफ का पाउडर, एक कटी हुई हरी मिर्च, दो बड़े चम्मच कटा हुआ हरा धनिया, काली मिर्च पाउडर आधा चम्मच, सेंधा नमक एक चम्मच, खसखस एक चम्मच और थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डाल देते हैं। ये टोटली ऑप्शनल है, आप पसंद करते तो डालें। सभी चीज़ों को अच्छे से एक बार मिक्स कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर फिर से दो आलू बड़े बॉईल के भी ले लिए, जिसे मैश कर लिया है। इसमें डाल देते हैं एक चम्मच सेंधा नमक और चार चम्मच डाल देते हैं राजगिरी का आटा, क्योंकि व्रत के लिए बना रहे हैं तो राजगिरी का आटा डाला है। आप चाहें तो सिंगाड़े का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हाथों पर थोड़ा सा ऑयल लगा लेते हैं और आलू के तो पोर्शन में से थोड़ा सा बॉल जितना पोर्शन ले लेते हैं और हथेली पर इस तरह से प्रेस कर लेते हैं। आप छोटा या बड़ा जैसा भी साइज़ बनाना चाहते हैं उतनी क्वांटिटी ले लें। और बीच सेंटर में हमने जो ये मसाला बना के रखा हुआ था वो डाल देते हैं और अब इस तरह से फोल्ड करते हुए इसका बॉल शेप बना लेते हैं। अच्छे से आप फोल्ड करके इसे पैक कर लीजिए और इस तरह से हाथों पे घुमाते हुए इसका बॉल का शेप बना लीजिए। और इसको अब हम ड्राई राजगिरी के आटे से इस तरह से कोट कर लेते हैं। ये देखिए, अब ऑयल गरम करने रख दिया है। तेज़ ऑयल गरम होने पर इसे हम दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ये बहुत ही यूनिक और टेस्टी रेसिपी है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। ये देखिए कितने बढ़िया आलू पैटीज़ बनकर तैयार हुए हैं। तो अब फोर्थ रेसिपी हम बनाते हैं साबूदाना वड़ा। साबूदाना वड़ा बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कप साबूदाना ले लिया है और उसे दो से तीन बार अच्छे से पानी से धो लेते हैं ताकि इसका स्टार्च पूरा निकल जाए। अच्छे से दो से तीन बार धोने के बाद इसका पानी निकाल देंगे और साबूदानों में फिर से थोड़ा सा पानी हम डाल देते हैं ताकि इसे हम भिगा सकें। साबूदानों में पानी इतना रखिए कि साबूदाना अच्छे से भीग जाए और तीन से चार घंटे के लिए अब इसे रेस्ट पर रख देते हैं। तीन से चार घंटे बाद साबूदाना बहुत अच्छे से फूल जाएगा और अच्छे से सॉफ्ट भी हो जाएगा। अब एक पैन में हम तीन से चार चम्मच मूंगफली दाना ले लेते हैं और इसे ड्राई रोस्ट कर लेते हैं। मूंगफली दाने को सेकने के बाद इसे ठंडा करके हम इसे दरदरा पीस लेते हैं। अब चार से पाँच बॉयल आलू ले लेते हैं और उसे मैश कर लेते हैं। अच्छे से आप पूरा मैश कर लीजिए ताकि इसमें कोई भी गुठली ना रहे। अब इसमें जो साबूदाना भिगो के हमने रखे हुए थे वो डाल देते हैं और पिसे हुए मूंगफली दाना भी इसमें डाल देते हैं।
अब इसमें डाल देते हैं एक चम्मच शक्कर और एक चम्मच सेंधा नमक या काला नमक, आप जो भी पसंद करते हैं वो डाल दें। एक चम्मच तिल और दो चम्मच डाल देते हैं कद्दूकस की हुई अदरक। चार से पाँच कटी हुई हरी मिर्च डाल देते हैं। आप अगर कम तीखा पसंद करते हैं तो दो मिर्च ही डालें। और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं। अब इसमें डाल देते हैं दो चम्मच नींबू का रस और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके इसका बढ़िया मिश्रण बनाकर रेडी कर लेते हैं। अब हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगा लेते हैं और इस मिश्रण में से थोड़ी सी बॉल, छोटी बॉल की शेप की क्वांटिटी ले लेते हैं और इसका वड़ा का शेप बना लेते हैं। आपको छोटा या बड़ा जैसा भी पसंद हो आप उतनी शेप का वड़ा बनाकर तैयार कर सकते हैं। बस इसी तरह से सारे वड़े बनाने हैं। अब एक कढ़ाई में ऑयल गरम कर लिया है और गरम गरम ऑयल में वड़ों को हमें डाल देना है। वड़े जब एक तरफ से सिक जाए तो उसका साइड बदल दें और इस तरह से दोनों साइड से वड़ों को गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हमें फ्राई करना है। लग रहे हैं ना बहुत टेस्टी। उम्मीद करती हूँ व्रत की ये चारों रेसिपीज़ आपको बहुत पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा यार, और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।